नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी, कैसे हैं आप सभी? आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है हिंदू धर्मशास्त्र में नवरात्र का बहुत महत्व होता है। भारत में ही नहीं अपितु बाहर के देशों में भी जो नवरात्र है बहुत धूमधाम से मनाए जाते हैं। हर वर्ष नवरात्र जो है, गुप्त नवरात्रे हो या चैत्र के नवरात्रे हो या शारदीय नवरात्रे हो, इस समय पर माता दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए हम पूजा अर्चना करते हैं। साथ ही साथ कलश स्थापना भी इस समय पर बहुत महत्व रखती है, जिसे घट स्थापना भी कहा जाता है। ज्योतिषियों के अनुसार नवरात्र की शुरुआत घट स्थापना के साथ यानी कलश स्थापना से ही होती है। हिंदू धर्म शास्त्र में कलश स्थापना का बहुत महत्व माना जाता है। कलश क्योंकि माता लक्ष्मी को अति प्रिय होता है, माता दुर्गा की जो पूजा अर्चना होती है बिना कलश स्थापना के पूर्ण नहीं मानी जाती है। इसके अलावा कलश के नीचे बोए जाने वाले जो जौ होते हैं, इससे व्यक्ति के भविष्य के बारे में आसानी से पता लगाया जा सकता है। जी हाँ, क्योंकि नवरात्र के दौरान जो बोए जाने वाले बीज होते हैं वो आपके भविष्य से गहरा संबंध रखते हैं। पुराने ज़माने के लोग जो हैं इस समय पर जो जौ या बाजरा बोते थे तथा उसी से अपने आने वाले भविष्य की घटनाओं के संकेत वो आसानी से जान लेते थे। कहा जाता है नवरात्र में जब हम जौ को बोते हैं उस समय पर माता रानी का किस प्रकार आशीर्वाद रहता है ये भी बताया जाता है। साथ ही साथ किस प्रकार का रंग होता है वो भी देखना ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमारे शास्त्रों के अनुसार माना जाता है अगर बोए हुए जौ का रंग नीचे से आधा पीला और ऊपर से हरा हो तो इसका मतलब होता है कि आपके आने वाला जो साल है उस समय पर आपको जो है थोड़ा सा धन का अभाव रहेगा, यानी कि आधा साल जो रहेगा थोड़ी सी धन की परेशानी लेकर आने वाला होता है। और जो दूसरा साल, दूसरा जो आधा साल होता है यानी छः महीने आगे के जो रहते हैं, इस समय पर कोई ना कोई जो धन के मार्ग हैं खुलते हैं तथा ये जो पीछे का कर्जा होता है या जो भी आपने परेशानी झेली होती है उससे आपको मुक्ति मिलती है। इसके अलावा अगर जौ का रंग नीचे से हरा और ऊपर से पीला हो जाए तो समझ लीजिए आने वाला समय अच्छा होगा, लेकिन बाद में आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। परेशानियां कैसी होती हैं? परेशानी कर्ज नहीं रहेगी यहाँ पर, क्योंकि जौ जो होती है जब ऊपर से पीली होती है तो ऐसा माना जाता है कि खर्चे बहुत ज़्यादा होंगे। हो सकता है घर में कोई मांगलिक कार्य आ जाए, हो सकता है आप अपना व्यापार बढ़ाने लगें, या हो सकता है कि आप कहीं पर जो है पैसा इन्वेस्ट करें। तो ऐसी स्थितियों में भी जो जौ का रंग होता है ऊपर से थोड़ा सा पीला हो जाता है। वहीं अगर जौ का रंग सफ़ेद या फिर हरा हो तो समझ लीजिए आपका पूरा साल जो है बहुत से धन लाभ से होने वाला है। यह रंग खुशहाली का होता है, धन का सूचक माना जाता है, क्योंकि हरा रंग फेंगशुई के हिसाब से, वास्तुशास्त्र के हिसाब से भी काफ़ी लकी माना जाता है। हरियाली से जोड़कर देखा जाता है। हरियाली यानी कि जब हम हरा रंग अपने घर पर रखते हैं या हम हरे पेड़ पौधों को अपने घर पर उगाते हैं तो उस समय पर हमारे घर में जो है धन की बरकत आने लगती है। हरियाली क्योंकि शनि देव को भी बहुत प्रिय होती है, जो व्यक्ति प्रकृति की सेवा करता है, जो पेड़ पौधों की सेवा करता है, उस पर भी जो है शनि महाराज अपनी कृपा बनाते हैं। तो माता दुर्गा के जो जौ होते हैं, जब आप घट स्थापना के बाद इन नौ दिनों में उनकी सेवा करते हैं तथा वो पूर्ण रूप से जब हरे हो जाते हैं तो ऐसा माना जाता है कि आने वाला समय बिल्कुल आपके पक्ष में होने वाला है, कोई मांगलिक कार्य आपके घर में होने वाला है। ऐसा माना जाता है अगर विवाह योग्य कोई कन्या या छोटा बेटा होता है तो उसके भी विवाह के संबंध इस समय पर बंधने वाले होते हैं। नया व्यापार खोलने की सोच रहे होते हैं तो कुछ ऐसी स्थितियाँ बनती हैं कि अपने आप ही जो व्यापार ना खुल पाने के कारण थोड़ी परेशानियाँ आ रही होती है तो इस साल जो है आपकी वो सभी परेशानियों का समाधान होगा तथा आपका नया व्यापार आसानी से खुल जाएगा। कहीं से लोन अप्लाई किया हुआ है तो वो भी आपका पूर्ण हो जाएगा। पारिवारिक खुशहाली को भी दर्शाता है, ऐसा माना जाता है। सफ़ेद जो होता है, हल्का सफ़ेद या हल्का हरा रंग या पूर्ण रूप से हरा रंग जो होता है जौ का, वो आपके घर पर किसी नए मेहमान के आने की भी सूचना देता है। अगर आपको कोई अशुभ संकेत मिले तो माता दुर्गा की आराधना ज़रूर करनी चाहिए, उनका हवन करना चाहिए। और आपसे अगर कोई भूल चूक हो जाती है, जैसे कई बार ऐसा होता है क्योंकि हम मनुष्य हैं, भूल चूक हम करते ही हैं, तो बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ माता रानी से आशीर्वाद लेकर जो है माफ़ी मांगे और जैसी पूजा पाठ कर रहे हैं उसे सुधार कर कर पूर्ण रूप से सही तरीके से पूजा पाठ करनी शुरू कर दीजिए। ऐसा माना जाता है जब भी हमसे कोई भूल चूक होती है, माता से अगर हम माफ़ी मांग लेते हैं तो हमारी जो माता रानी है वो हमारी माफ़, हमें माफ़ तो करती ही हैं, साथ ही साथ हमारी भूल को सुधारने की बुद्धि भी देती है। तो जौ जो होती है इसके संबंध में ऐसा कहा जाता है कई बार अगर जैसे क्योंकि बाहरी व्यक्तियों को देखना मना होता है घर की जौ, जो हमारे कुटुंब के व्यक्ति होते केवल वही देखते हैं, तो कई बार ऐसी परिस्थितियों में भी हमारी जौ का रंग जो है ख़राब हो जाता है और कई बार भूलवश ही हम जो है गंदे हाथ भी घट स्थापना के समय पर जो पूजा पाठ होती है उस समय पर कई बार लग जाते हैं, जिसके कारण हमारे जौ का रंग जो है थोड़ा सा ख़राब हो जाता है। और कई बार ऐसा देखा जाता है कि धूप पूर्ण रूप से ना मिलने के कारण भी जौ जो हैं उतने हरे नहीं हो पाते हैं। तो पूर्ण रूप से परिस्थितियों को देखिए, उसके बाद ही जो है अनुमान लगेगा। हाँ, अगर आपके जौ का रंग हरा या हल्का सफ़ेद है या हल, हल्का सा जो डार्क ग्रीन कलर उसमें आया है तो ये हरियाली का प्रतीक होगा, ये धनदायक होगा और आने वाला समय जो है बहुत ही शुभदायक आपके लिए होने वाला है। तो भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।